हिंद। सो फाइनली Bihar Daroga का एग्ज़ाम कैंसिल होने के संबंध में गाइस इस वीडियो में हम लोग इसी बात पे चर्चा करेंगे कि एग्ज़ाम कैंसिल होने वाला है या नहीं होने वाला है। बहुत सारे वीडियो पहले वायरल हो रहे हैं गाइस कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, कैंसिल हो गया। अगर आप एक कैंडिडेट हैं Bihar Daroga का, आपने एग्ज़ाम दिए हैं तो आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम कैंसिल होने वाला है या नहीं। अगर होने वाला भी है तो क्यों होने वाला है, इसका मेन रीज़न क्या है। बताया जा रहा है कि एग्ज़ाम से पहले जो पेपर लीक हो गया, इसके वजह से एग्ज़ाम को कैंसिल किया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं इस जो यह वीडियो जो है मेन मुद्दा इसी पे रहेगा कि एग्ज़ाम कैंसिल हुआ या नहीं हुआ है। तो देखते हैं। Bihar Daroga exam exam paper leak 2023-24 Bihar SI exam cancel, क्या परीक्षा होगा कैंसिल? तो गाइस आप हेडलाइन को देख रहे हैं, जो कि मेन मेरा मुद्दा यही है, एग्ज़ाम कैंसिल हुआ या नहीं हुआ। तो इन्हीं बातों को कवर करेंगे इस वीडियो में। अगर आप एक कैंडिडेट हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको अंत तक देखना होगा, तो आपको डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। Bihar Daroga exam paper leak 2023-24 Bihar SI exam cancel Daroga भर्ती परीक्षा का क्वेश्चन पेपर वायरल होने के कारण हो सकता है कि बिहार सी भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया जाए। क्या है पूरी अपडेट, हम आपको इस आर्टिकल के माध्यम से बताने वाले हैं, इसलिए पूरी जानकारी जानने के लिए आप हमारे इस आर्टिकल को ध्यान से पढ़ें। जिस तरह से biharpolice का परीक्षा का पेपर वायरल होने के बाद से परीक्षा को पूरा कैंसिल कर दिया गया था और वह परीक्षा अभी तक नहीं लिया गया है, तो क्या यह परीक्षा भी कैंसिल किया जाएगा? यह पूरी जानकारी हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं। मधुबनी में पति पत्नी की रफ्तार प्रश्न पत्र कर रहे थे वायरल। आप लोग ध्यान से पढ़िएगा गाइस, ध्यान से सुनिएगा अगर आप इस वीडियो को कंटिन्यू वॉच कर रहे हैं तो। biharpolice अवर सेवा आयोग द्वारा आयोजित बिहार अवर निरीक्षक पद की परीक्षा में रविवार को आर्य कॉलेज पंडौल सेंटर से प्रश्न पत्र लीक करने की बात सामने आई है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बेनीपट्टी की रहने वाली रितु कुमारी का सेंटर रम कॉलेज में परीक्षा केंद्र पर उसके साथ उसका पति संजीव कुमार भी आया था।
द्वितीय पाली में जैमर की तकनीकी खराबी आ गई थी। किसी प्रकार रितु ने मोबाइल के माध्यम से प्रश्न पत्र को अपने पति संजीव को भेज दिया। फिर संजीव बाहर से प्रश्न को सॉल्व कर अपनी पति को बाहर बता रहा था। परीक्षा दे रहा है परीक्षार्थी जो जांच के दौरान मोबाइल के साथ पकड़ लिया गया। तत्काल केंद्र अधीक्षक वरीय अधिकारियों को जानकारी दिए। जानकारी मिलने पर वरीय अधिकारियों ने मोबाइल को खंगाल, जिसके बाद पति पत्नी दोनों को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई के लिए ले गए। बिहार दरोगा परीक्षा का प्रश्न पत्र वायरल हुआ। बिहार दरोगा परीक्षा रविवार को यानी सत्रह दिसंबर को पहली पहली दस बजे से लेकर बारह बजे तक लिया गया था। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा दो तीस से लेकर दो चालीस तक लिया गया था। इस परीक्षा में लगभग छः लाख अभ्यर्थियों ने भाग लिया था। परीक्षा देकर दूसरी पाली से निकलने वाली सभी छात्र छात्र हैं काफ़ी गुस्से हो गए जब उन्होंने यह जाना कि बिहार सॉरी बाहर जो क्वेश्चन वायरल हुआ है वही क्वेश्चन अंदर में पूछा गया था। Bihar Daroga exam paper leak दो हज़ार तेईस चौबीस Bihar SI exam cancel करने की बात लगातार की जा रही है। यह सभी खबर प्रभात खबर न्यूज़पेपर के द्वारा दिया गया है। हालांकि इस जानकारी को प्रभात खबर में अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। अब इस सूचना के कारण जितने भी परीक्षार्थी इस परीक्षा में सम्मिलित हुए से उन सभी को डर है कि कहीं बिहार कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा कैटर बिहार दरोगा भर्ती परीक्षा को भी कैंसिल ना कर दिया जाए। बिहार दरोगा भर्ती परीक्षा कैंसिल होगा क्या? रविवार को ली गई बिहार दरोगा परीक्षा संपन्न होने के बाद जिस तरह से क्वेश्चन पेपर वायरल होने के विवाद छिड़ा है, इससे यह उम्मीद जताया जा रहा है कि बिहार कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की तरह इसका भी परीक्षा रद्द किया जा सकता है। हालांकि अभी तक आधिकारिक रूप से कोई भी जानकारी अपडेट नहीं किया गया है। यह सभी जानकारी सोशल मीडिया एवं इंटरनेट के माध्यम से लिया गया है।
हालांकि यह भी संभावना बताया जा रहा है कि जिस परीक्षा केंद्र से क्वेश्चन पेपर लीक हुआ है वहीं का परीक्षा रद्द किया जाएगा। इसकी सत्यता तो विभाग ही करेगा। इस आर्टिकल में दिए गए सभी जानकारी सोशल मीडिया एवं इंटरनेट के माध्यम से लिया गया है। जो भी जानकारी यहाँ पर बताई गई है इसकी सत्यता आप एक बार अवश्य कर लें। इस आर्टिकल में दिए गए सभी जानकारी में किसी भी प्रकार की कोई गलती पाई जाती है तो इसकी जिम्मेवारी हमारी टीम एवं हमारा यह वेबसाइट। ध्यान दें, ऐसे ही केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई या पुरानी सरकारी योजनाओं की जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाएंगे। गाइस, जो हमारा यह मेन टॉपिक था वह कवर हो गया है। गाइस, एग्ज़ाम जो कैंसिल होने वाला था इसका मेन मुद्दा बताया जा रहा है कि मधुबनी का जो रहने वाला है इन्हीं ने जो है कि मोबाइल को दुरुपयोग करके एग्ज़ाम हॉल में प्रश्न को डील किए हैं और इससे शायद यह पता चल रहा है कि एग्ज़ाम पहले वायरल हुआ है या नहीं हुआ है, इसका अभी तक कोई साक्ष्य नहीं मिला है गाइस। और जब तक आयोग के तरफ से कोई निर्देश सूचना नहीं दिया जाता है कि एग्ज़ाम कैंसिल होगा या नहीं होगा, तब तक हम लोग कोई डिसीजन नहीं ले सकते हैं गाइस। तो एग्ज़ाम कैंसिल होने का कम ही चांस है गाइस, अगर होगा भी तो वही सेंटर का होगा जिस सेंटर से यह खबर निकल कर आ रहा है। तो आप लोग निश्चिंत रहें और आप लोग अगले मेंस की तैयारी में लग जाएं, कहा कि एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा और होगा भी तो वही सेंटर का होगा जहां पे यह खबर निकल कर आ रही है जो एग्ज़ाम सेंटर से। तो चलिए गाइस, आपको Bihar Daroga का हर अपडेट और इसी चैनल पे मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।